नमस्कार साथियों साथियों स्वागत है पुनः आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो साथियों, जैसा कि आपको पता है, सीटेट की यदि बात करते हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके नंबर से पूछे जाते हैं, जहां पर प्रतिवर्ष कई क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, लगभग पाँच से दस क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं, नंबर से, नंबर सिस्टम से पूछे जाते हैं, चाहे भाई आपके भिन्न से संबंधित हो या फिर आपके संख्या से संबंधित हो या अन्य क्वेश्चन आपके हों। तो इसको हम देखेंगे। सबसे पहले एक क्वेश्चन हमारे पास है कि एक संख्या कह रहा है, एक संख्या के बारे में कहा गया है कि मैं एक पाँच अंकों की संख्या हूँ जो पाँच से विभाजित हो जाती है लेकिन दस से नहीं। मेरे दहाई और हजार स्थानों के अंक क्रमशः दूसरी और तीसरी अभाज्य संख्याएं हैं। तो सैकड़े का अंक एक सम अभाज्य संख्या है और दस हजार स्थान का अंक उसका आधा है। तो मैं कौन हूँ? ठीक है, अभी मैंने तीन चार दिन पहले एक लाइव वीडियो किया था, तहाँ पर मैंने इससे रिलेटेड आपसे बहुत से बातें बताई थी। तो एक क्वेश्चन आपके ऑप्शन दिए गए हैं, तो जहाँ पर मैंने सबसे पहले आपको बताया था कि मैं एक क्या है क्वेश्चन कह रहा है कि मैं एक पाँच अंकों की संख्या हूँ। कितने अंक हैं क्वेश्चन में? क्वेश्चन में है टोटल अंक साथियों कितने हैं? पाँच हैं। एक, दो, तीन, चार और एक पाँच। हमने इस तरह से हमने लिख लिया, बिंदु से दर्शा दिया है मैंने। मैंने कहा कि मैं एक पाँच अंकों की संख्या हूँ जो क्या है पाँच से विभाजित हो जाती है। जो भी संख्या पाँच से विभाजित हो जाएगी या तो अंतिम अंक उसका जीरो होगा या फिर अंतिम अंक पाँच होगा। जैसे कोई संख्या पच्चीस है तो वह पाँच से डिवाइड हो जाएगी, कोई संख्या तीस है वह पाँच से डिवाइड हो जाएगी, ठीक है। कोई संख्या थर्टी फोर है, क्या वह पाँच से डिवाइड हो जाएगी? नहीं, तो यह पाँच से डिवाइड नहीं होगी। ऐसे ही कोई संख्या थर्टी नाइन है, क्या यह पाँच से डिवाइड हो जाएगी? नहीं। तो आप कहोगे जिनके अंत में या तो पाँच आ जाए, फाइव आ जाए या फिर जीरो आ जाएगा। जिनके अंत में, जिस संख्या के अंत में या तो फाइव आ जाए या जीरो आ जाए तो वह क्या हो जाएगी? पाँच से विभाजित हो जाएगी। तो आपके ऑप्शन में सभी जितनी संख्या दी गई है लास्ट में फाइव दिया गया है, इसीलिए सभी संख्याएं फाइव से डिवाइड हो जाएंगी। आगे कह रहा है कि दस से संख्या विभाजित नहीं होगी, पाँच से संख्या विभाजित हो रही है लेकिन दस से नहीं, दस से वह संख्या विभाजित हो जाएगी जिसके अंक में क्या आ जाए, लास्ट अंक आपका जैसे चालीस है दस से विभाजित हो जाएगी, पचास है चार दस से विभाजित हो जाएगी, क्या पैंतीस दस से विभाजित हो जाएगी? कहोगे नहीं गुरुजी, इसीलिए आपका जीरो आपका नहीं आएगा, तो अंतिम अंक आपका क्या आएगा? फाइव आ गया। तो यहाँ पर भी मैंने आपके क्या लिख दिया, मैं पाँच अंकों की संख्या पाँच से विभाजित हो रही है, इसीलिए अंतिम अंक यानी इसका मतलब हो गया यह इकाई का अंक, फिर आपका दहाई का अंक आता है, फिर सैकड़ा का अंक आता है, फिर आपका हजार का अंक आता है, फिर आपका दस हजार का अंक आता है, ठीक है। तो क्या इकाई का अंक आपका क्या मिल गया हमको? फाइव मिल गया, क्योंकि संख्या फाइव से डिवाइड हो रही है, संख्या क्या पाँच से विभाजित हो रही है लेकिन दस से कह रहा है दस से वह संख्या विभाजित यहाँ से नहीं हो रही है लेकिन फाइव से विभाजित हो रही है।
ठीक है, जब दस से नहीं विभाजित हो रही है तो अंतिम अंक आपका जीरो नहीं आएगा, तो अंतिम अंक आपका क्या आएगा, फाइव आएगा। अब कह रहा है मेरे दहाई और क्या हजार स्थानों पर क्रमशः क्या है, दूसरी और तीसरी अभाज्य संख्याएं हैं। तो साथियों आपको पता है कि अभाज्य संख्याएं क्या होती हैं, ठीक है, तो अभाज्य संख्याएं क्या होती हैं, वे संख्याएं, वे संख्याएं जो क्या हो जाएं, स्वयं से विभाजित हो जाएं या फिर एक से विभाजित हो जाएं। ऐसी संख्याएं जो स्वयं से विभाजित हो जाएं या फिर एक से विभाजित हो जाएं, लेकिन आप याद रखिए एक ना भाज्य है ना अभाज्य है, तो एक को काउंट नहीं करेंगे। तो सबसे पहली अभाज्य संख्या क्या हो जाएगी साथियों, एक संख्या है, एक आता है, एक ना आपका भाज्य है ना अभाज्य है, इसीलिए आपका कट हो गया। इसके बाद संख्या आपका दो आता है, दो क्या किससे विभाजित हो जाएगी, क्या एक से विभाजित हो जाएगी और दो, दो से विभाजित हो जाएगी, इसके अलावा किसी अंक से विभाजित हो जाएगी, नहीं होगी। तो एक चीज़ याद रखिए, हमको क्या मिल गया, प्रथम अभाज्य संख्या, प्रथम अभाज्य संख्या आपकी क्या मिल गई है यहाँ से दो। दो के बाद आता है तीन, तीन किससे विभाजित हो जाएगी, आपको एक से, उसके बाद तीन, तीन से विभाजित हो जाएगी, इसके अलावा किसी अन्य संख्या से यह विभाजित नहीं हो जाएगी। तो क्या द्वितीय अभाज्य संख्या क्या हो जाएगी, द्वितीय अभाज्य संख्या आपकी क्या आ जा रही है, तीन आ गई है। ठीक है, एक क्या हो गई, दो हो गई, और द्वितीय अभा जो प्रथम अभाज्य संख्या है यहाँ से दो आ गई, और जो आपकी तृतीय अभाज्य संख्या क्या, द्वितीय अभाज्य संख्या आपकी क्या आ गई, तीन आ गई है। कह रहा है कि मेरे दहाई और हजार के स्थानों पर क्रमशः दूसरी और तीसरी अभाज्य संख्याएं हैं। हमको प्रथम मिल गई, द्वितीय मिल गई, अब क्या तीसरी अभाज्य संख्या कौन सी आएगी, तो आप कहोगे गुरुजी तीन के बाद चार आता है, तो आप कहोगे यह चार जो है एक से विभाजित हो जाएगा, दो से हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, एक से विभाजित हो जाएगा, चार से विभाजित हो जाएगी, लेकिन क्या यह संख्या एक और चार के अलावा किसी अन्य संख्या से विभाजित हो रही है? तो क्या यह जो चार है भाई एक और चार के अलावा किसी अन्य संख्या विभाजित हो रही है? आप कहोगे बिल्कुल हो रही है। किससे हो रही है? कहोगे गुरुजी यह संख्या दो से विभाजित हो रही है, इसीलिए यह संख्या अभाज्य संख्या नहीं है, अभाज्य संख्या यह नहीं है। ठीक है, प्रथम आपकी दो मिल गई, फिर तीन मिल गई, फिर आता है चार, चार आपकी अभाज्य है ही नहीं, क्योंकि यह एक और चार के अलावा दो से भी विभाजित हो रही है, इसीलिए नहीं है। चार के बाद क्या आता है साथियों, पाँच आता है, पाँच किससे आएगा, एक से आएगा, फिर आपका पाँच से आएगा। क्या यह एक और पाँच के अलावा किसी अन्य संख्या से विभाजित हो रहा है? तो आप कहोगे नहीं हो रहा है, इसीलिए तृतीय अभाज्य संख्या कौन सी, थर्ड अभाज्य संख्या आपकी कौन सी आ जाएगी, तृतीय। ठीक है, तृतीय अभाज्य संख्या आपकी क्या आ रही है, पाँच आ गई है। ठीक है, अब आपसे कह रहा है कि मेरे दहाई और हजार के स्थानों पर क्रमशः, तो क्रमशः का मतलब हो गया जो दहाई आपका पहले लिखा गया है, जो दहाई आपका क्या है पहले लिखा गया है, और यहाँ पर क्रमशः में भी दूसरी, तो दहाई के स्थान पर क्या आएगी, दूसरी अभाज्य संख्या आएगी। वहीं पर हजार लिखा गया है तो हजार के स्थान पे कौन सी आएगी, तीसरी अभाज्य संख्या आएगी। ठीक है, तो दूसरी अभाज्य संख्या आ रही है तो दू-, दूसरी अभाज्य संख्या कहोगे कौन सी है, यहाँ पर आप देखिए द्वितीय अभाज्य संख्या कौन सी है, तीन है। तीन कहाँ आ रही है, दहाई के स्थान पर, तो दहाई का स्थान आपने तीन भर दिया। फिर कह रहा हजार स्थानों पर क्या है, हजार स्थान पर कौन सी, तीसरी अभाज्य संख्या, और तीसरी अभाज्य संख्या आपकी क्या है, पाँच। तो हजार कहाँ है, इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा के बाद हजार, तो हजार के स्थान पर हमने क्या लिख दिया, फाइव लिख दिया, पाँच लिख दिया है। आगे कह रहा है सैकड़े का अंक एक सम अभाज्य संख्या है। ठीक है, एक सम अभाज्य संख्या, आप देखिए प्रथम जो अभाज्य लिखा है वह क्या है, दो लिखा है। दो कैसी संख्या है, सम है या विषम है, तो आप कहोगे गुरुजी एकमात्र, एकमात्र सम अभाज्य संख्या, एकमात्र सम अभाज्य संख्या आपकी क्या रहेगी, आपकी रहेगी दो रहेगी। इतना आप नोट डाउन करिए। ठीक है, एकमात्र सम अभाज्य संख्या या प्रथम सम अभाज्य संख्या आपकी दो है, इसके अलावा कोई भी दो, कोई भी संख्या आपकी है जो सम होगी लेकिन वह कैसी होगी, अभाज्य संख्या नहीं होगी। ठीक है, इतना याद रखिए कि दो के अलावा अन्य कोई भी सम अभाज्य संख्या नहीं होगी। ठीक है, दो के अलावा ऐसी कोई सम संख्या नहीं होगी जो दो, जो कैसी हो, अभाज्य हो, सिर्फ ऐसी संख्या कौन सी है, दो है। तो यहाँ तक आपने नोट कर लिया कि एकमात्र सम अभाज्य संख्या या प्रथम सम अभाज्य संख्या आपकी क्या है, दो है। यह इस क्वेश्चन के अलावा अन्य तरह से भी पूछ सकता है। आपके क्वेश्चन दे दिया कि प्रथम सम अभाज्य संख्या कौन सी है, अन्य ऑप्शन दे देगा, या एकमात्र अभाज्य संख्या कौन सी है, आपके आंसर क्वेश्चन ऑप्शन दे देगा। ठीक है, तो ऐसे भी आप नोट डाउन करते हुए चलेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ से फैक्ट बन रहे हैं, कितने क्वेश्चन आपके तैयार हो रहे हैं आप याद रखिए। यहाँ से प्रथम अभाज्य संख्या आपकी दो है, द्वितीय अभाज्य संख्या तीन है, तृतीय अभाज्य संख्या पाँच है। एक क्या है, ना भाज्य है ना अभाज्य है, एक कैसी है, ना भाज्य है ना अभाज्य है, एकमात्र असम अभाज्य संख्या आपकी क्या आ रही है, दो आ रही है। अब कह रहा है कि सैकड़े का जो स्थान है, यहाँ पर देखिए सैकड़े के स्थान पर कैसी है, सम अभाज्य संख्या बता रहा है। तो सैकड़े का यह स्थान कहाँ पर, इकाई दहाई सैकड़ा यह है, तो सैकड़े के स्थान पे सम का मतलब क्या हो गया, दो हो गया। अब कह रहा है दस हजार स्थान का अंक क्या है, उसका आधा है, तो दस हजार ये है। कह रहा है दस हजार का किसका आधा है, जो आपके सैकड़े पर जो अभाज्य संख्या है उसका आधा है, तो दो का आधा कर देंगे, दो बाई दो कर देंगे तो वन हो जाएगा। यह कहाँ आ जाएगा, दस हजार पर हो जाएगा। तो आपको एक पाँच अंक की संख्या यहाँ से आपको प्राप्त हो गई है, जो संख्या आपकी क्या है, 15235 है।
ठीक है, तो हमें उम्मीद है कि आपको यह प्रश्न समझ में आया होगा। तो आप देख सकते हैं क्या यह आपके किसी ऑप्शन में है, बिल्कुल है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप देख सकते हैं यह क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा गया है साथियों, इसीलिए यह क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। मैं आपको इसीलिए करा रहा हूँ कि मैं एक पाँच अंकों की संख्या है कह रहा है, तो पाँच अंक इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार तक होंगे, पाँच हो जाएंगे। जो कैसे विभाजित हो रही है, पाँच से विभाजित हो रही है, तो इसका मतलब अंतिम अंक या तो पाँच होगा या जीरो होगा, लेकिन दस से नहीं होगा, विभाजित हो रही, इसीलिए अंतिम अंक जीरो कहीं पे आएगा नहीं, इसीलिए आपका क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो अंतिम अंक आपको मिल गया पाँच हो जाएगा। मेरे दहाई और हज़ार का स्थान क्रमशः दूसरी और तीसरी कैसी है, अभाज्य संख्या है। दूसरी और तीसरी क्या है, अभाज्य संख्या है। तो आपको पता है दूसरी अभाज्य संख्या आपकी तीन आ रही है, तीसरी आपकी पाँच आ रही है। तो दहाई के स्थान पे आपने तीन लिख दिया, हज़ार के स्थान पे पाँच लिख दिया है। और कह रहा है सैकड़े का स्थान जो है वहाँ पर एक सम अभाज्य संख्या है, तो आपको पता है एकमात्र सम अभाज्य संख्या आपकी क्या है, दो है, जो कि हमने सैकड़े पे लिख दिया। और कह रहा है दस हज़ार का जो अंक है वह क्या है, जो आपके सैकड़े का स्थान पर जो अभाज्य संख्या है उसका आधा है, तो दो का आधा करेंगे एक आ जाएगा। तो इस तरह यहाँ से भी आपका ऑप्शन बिल्कुल सही आ रहा है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी आ रहा है। आप ऑप्शन से भी कोरिलेट कर सकते हैं। कह रहा है कि मैं एक पाँच अंकों की संख्या है, बिल्कुल सभी अंक पाँच हैं जो पाँच से विभाजित हो रही हैं और दस से नहीं, तो अंतिम अंक जीरो किसी में भी नहीं है। कह रहा है कि मेरे दहाई और हज़ार के स्थानों पर क्रमशः दूसरी और तीसरी अभाज्य संख्या है, तो दहाई के स्थान पर आपकी दूसरी आनी चाहिए, तो दहाई के स्थान पे दूसरी का मतलब क्या आना चाहिए, तीन आना चाहिए। और कह रहा है हज़ार के स्थान पे है, तो हज़ार के स्थान पर पाँच आना चाहिए, ठीक है। तो हज़ार के स्थान पे पाँच, अब दहाई का मतलब यहाँ पे तीन आना चाहिए, तो इसमें दहाई पे पाँच आ रहा है, यहाँ भी पाँच आ रहा है, इसीलिए आपका ऑप्शन एक कट हो गया, दूसरा भी कट हो गया। कह रहा हज़ार के दहाई के स्थान पे आपका कितना आ रहा, पाँच आना, जो आपका तीन आना चाहिए, यहाँ भी पाँच आ रहा है, तो इसीलिए ये भी कैंसिल हो जाएगा, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो साथियों हमें उम्मीद है आपको यह क्वेश्चन समझ में आया होगा। ऐसा क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। मुझे लगता है इस बार जितना भी सेट होंगे उन सभी में एक क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है, तो इस बार भी पूछा जाएगा। तो साथियों आज की वीडियो में इतना ही, हम मिलते हैं अगले प्रश्न के साथ अगले सेशन में। यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो प्लीज़ वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिए, ठीक है। तो साथियों जितना आप अधिक से अधिक शेयर करेंगे, लाइक करेंगे और जो भी बात हमारा होगा तो उससे हमारा मनोबल बढ़ेगा और हम अन्य वीडियो आपको लाने का, साझा करने का प्रयास करेंगे और अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कराने का प्रयास करेंगे। क्योंकि हमने इस बार सोचा है कि आप सभी को मैथ विषय कंप्लीट हम कराएं, ठीक है। तो इसीलिए लगातार हमारा यही प्रयास है कि गणित विषय लगातार हमें अच्छा से अच्छा करने का प्रयास करेंगे। तो यदि आपको यह वीडियो पसंद आए प्लीज़ अधिक से अधिक शेयर कीजिए। Thanks for watching.